Hello family, welcome back.
I know मेरे को पता है आजकल मैं कुछ लेट ही वीडियो अपलोड कर रही हूँ। हम्म, वैसे सारी गलती मेरी काउंट नहीं की जा सकती क्योंकि आजकल आप भी रिस्पॉन्स कम दे रहे हो। एंड लिसन, प्रीवियस वीडियो में वोटिंग लिस्ट है तो प्लीज जाकर वहां वोट करो। और अगर आपको इसका फाइनल पार्ट कल ही चाहिए तो मेरे को 350 लाइक चाहिए। एंड देखो फैमिली में कभी आपको लाइक्स का नहीं बोलती, बट फाइनल पार्ट है, इतना तो बनता है। ओके देन स्टार मोशा के बाद सीफेंग फिर आता है युंजी की मेमोरीज याद दिलाने के लिए एंड बताता है कि उसने युंजी के साथ एक ट्री प्लांट करा था जो बड़ा हो गया है। उनमें उन दोनों ने काफी बातें लिखी थी, लाइक एक तरह से वो थिंग उनके लिए प्रीशियस है। एंड लिसन, अगर आपको समझ नहीं आ रहा कि स्टोरी में चल क्या रहा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेक देयर आउट। इनकी बातों से स्टार मोशा पर इफेक्ट होता है और वो युंजी की तरह बिहेव करने लग जाता है। से रोज गोल्ड बर्ड की लोकेशन पूछता है एंड जीफेंग सोचता है कि स्टार मोशा में युंजी एक्टिव हो गई इसलिए वो बता देता है, बट बाद में उसे रियलाइज हो जाता है कि स्टार मोशा उसे युंजी के नेम पर ट्रिक कर रहा था रोज गोल्ड बर्ड की लोकेशन पता करने के लिए। देन स्टार मोशा जीफेंग की बातों से इरिटेट हो जाता है कि वो युंजी, इसलिए वो सीफेंग को जान से मारने लगता है। सीफेंग भी स्टिल बोलने से नहीं हटता कि युंजी अभी शो हुई थी, तू उसे कैद कर रहा है अपने अंदर। स्टार मोशा उसे जान से मारने लगता है, बट इतने में उसको हेवन की एक मेमोरी याद आती है जिसमें जीफेंग ने उसको बचाया था, यानी कि युंजी वाले अवतार को। स्टार मोशा के अंदर की युंजी सीफेंग को नुकसान नहीं पहुंचाने दे रही थी और वो आई मीन स्टार मोशा युंजी में कन्वर्ट हो जाता है। एंड वो जीफेंग को हग करती है और उसको वहां से जाने के लिए बोलती है। देन वो स्टार मोशा डिमोन में कन्वर्ट हो जाती है और जीफेंग की स्माइल और स्वैग, मैंने बोला था तू मेरे को नहीं मार सकता बिकॉज तेरे अंदर की युंजी मुझे मरने नहीं देगी। स्टार मोशा युंजी की मेमोरीज नष्ट कर रहा होता है और अपने अंदर की युंजी से बात करने की कोशिश करता है, लाइक तू मेरी आत्मा का पार्ट है, मेरी रिवेंज में हेल्प कर। स्टार मोशा के अंदर युंजी की आत्मा मुन्ना भाई की तरह नहीं, मुझे कोई रिवेंज नहीं लेना, ना मैं रिवेंज में यकीन रखती हूँ और ना मैं तेरे को जीफेंग को कभी हर्ट करने दूंगी। देन युंजी के फादर, सिस्टर और लिटिल सिक्स स्टार मोशा से युंजी को लेने और स्टार मोशा पर उनकी बातों का इफेक्ट हो जाता है। उनको एक ऐसी थिंग दे देता है कि जब उसके और हेवंस की लड़ाई हो तो वो इस चीज के थ्रू बचकर सर्वाइव कर सके। लाइक स्टार मोशा इतना भी हार्टलेस नहीं है। ये बात अगर उसको जीफेंग भी बोलता ना तूने उनको मारा ना तूने मेरे को मारा, तू अपनी नफरत छोड़ दे। मोशा हंस पड़ता है, तू तो युंजी को नहीं छोड़ रहा, मैं कैसे नफरत छोड़ूं। एंड वो युंजी में कन्वर्ट होकर जीफेंग को अपने बॉडी पार्ट्स दिखाता है, इस पर नेक पार्ट और आर्म पार्ट में स्टिचेस लगे हुए थे। स्टार मोशा जो कि इस टाइम युंजी के अपीयरेंस में था वो उसे बताता है कि किंग बेलिंग मेरा दोस्त था और मैं उस पर हद से ज्यादा विश्वास करता था। एंड स्टार मोशा जीफेंग को अपने मैजिक के थ्रू वो वाला पल दिखाता है जब स्टार मोशा किंग बेलिंग हेवन के एक जगह में बैठ के ड्रिंक कर रहे थे और एक तरह से उन दोनों ने प्रॉमिस करा था कि वो इस जगह पे बैठ के रोज ड्रिंक करेंगे। बात कुछ ऐसी थी, उस टाइम असुरों और देवताओं में युद्ध छिड़ा था जिस बात की बेलिंग को टेंशन थी। जिसमें स्टार मोशा बोलता है कि तू असुरों की किसी बेटी से शादी कर ले, फिर ऐसा युद्ध नहीं होगा, उल्टा वो तेरे को प्रोटेक्ट करेंगे। किंग बेलिंग नहीं, असुर और देवता एक कैसे हो सकते हैं, इस युद्ध का इफेक्ट कहीं हमारी फ्रेंडशिप पे ना पड़े। And star Mosha don't worry, मैं कैसे ना कैसे करके इस सिचुएशन को संभाल लूंगा। मैं तेरे जैसे फ्रेंड को नहीं कहूंगा, हम रोज इस प्लेस पे ड्रिंक भी करेंगे, बातें भी करेंगे। और मैं इस प्लेस का नेम आपको बता नहीं रही क्योंकि ज्यादा नाम से ना स्टोरी में कंफ्यूजन क्रिएट होती है। देन स्टार मोशा बेहोश हो जाता है बिकॉज किंग बेलिंग ने उसकी वाइन में कुछ मिला दिया था। जब स्टार मोशा को होश आता है तो वो एक जगह लेटा हुआ था, साइको बेलिंग वहीं खड़ा था और बोलता है कि मैं हमेशा तेरे साथ ड्रिंक और बातें करना चाहता हूँ, बट तेरे डिमोन होने की वजह से ये थिंग पॉसिबल नहीं है। और बेरहमी से स्टार मोशा के दिल पर स्टैब करता है चाकू से।
एंड स्टार मुशा की आत्मा को निकाल कर जेड कप में डाल देता है और जेड कप का टुकड़ा वो के दिल में डाल देता है ताकि वो इमोशनलेस हो, उसे गॉड ऑफ वार में कन्वर्ट कर देता है और उसके हाथों द्वारा उसी के क्लैन के बंदों को मरवा देता है। ऑब्वियसली जब जीफेंग को ये सब कुछ पता लगता है उसको दुख होता है और वो युंजी की बॉडी को कवर करता है जो कि स्टार मोशा है। अरे माथे पे ये लाइन्स ही नहीं दिख रही, मतलब ये स्टार मोशा है। देन वो उसे बियर हग कर कर सिंपैथी जताता है। देन वो फिर स्टार मोशा की अपीयरेंस में आता है और बोलता है कि मेरे को तेरी सिंपैथी की जरूरत नहीं है और मैं हार्टलेस हूँ। फ्लाइंग स्नेक दानवगढ़ में जीफेंग से मिलने आता है और उसको बेलिंग के प्लान के बारे में बताता है। मैंने किंग बेलिंग की बातें सुनी, वो स्टार मोशा को फिर से वाइन पिला के बेहोश कर देंगे और उसकी खून की बूंद जेड कप में डालेंगे, कि आत्मा को सील कर देंगे और युंजी शो हो जाएगी। मैं जेड कप और बेहोशी की दवाई वहां से चुरा लाया हूँ और युंजी को बचाने का यही तरीका है और वो उसको जीफेंग को देकर चला जाता है। जीफेंग देखता है उसके क्लैन के सारे गोल्डन ब्लड पकड़े गए हैं। पकड़वाने में वाइस लॉर्ड ने हेल्प करी थी। देन जीफेंग को गुस्सा आता है और वो वाइस लॉर्ड पे अटैक करता है और वाइस लॉर्ड भी उस पर अटैक बैक करने लगते हैं। टाइम स्टार मोशा जीफेंग को आकर बचा लेता है कि मेरे नौकर को कोई हार्म नहीं करेगा। स्टार मोशा को समझाता भी है कि तू मेरे क्लैन के बंदों को अपने प्लान में शामिल नहीं कर सकता, बट स्टार मोशा पर उसकी बातों का कोई इफेक्ट नहीं होता। देन वो नेक्स्ट डे वाइस लॉर्ड को हेवन पे अटैक करने के लिए तैयार रहने को बोलते हैं। देन सीविंग स्टार मोशा को बेहोश कर कर उसकी खून की बूंद लेने जाने लगता है, बट उसे स्टार मोशा की बातें याद आती है और वो रुक जाता है। ठीक है, स्टार मोशा जगह होता है और उसको सब कुछ पता होता है और वो हैरान होता है कि जी फेंग ने ऐसा क्यों नहीं किया। स्टार मोशा उसको बताता है ये बेलिंग का प्लान था, उसने स्नेक को ट्रिक करा, अगर तो मेरी खून की बूंद इसमें डाल देता ना, राख पड़ी होनी थी हमारी। इसलिए जी फेंग भी शॉक होता है कि बेलिंग इतनी घटिया ट्रिक खेल सकता है। देन वो स्टार मोशा को जैसे तैसे करके समझाता है कि तू बेलिंग से अकेले में बात कर ले, गिले शिकवे दूर कर लो, और अगर वो बात करने के लिए रेडी हो गया और सब कुछ ठीक रहा तो तू युंजी को छोड़ देगा। अगर मैं वापस नहीं आया तो इसमें तेरा कोई नुकसान नहीं है, बस आक्रमण करने के लिए एक दो दिन डिले ही होंगे। Sifeng sea of death and life की बिजलियों से बच बचाकर हेवन में पहुंचता है। वहाँ सैनिक उसको जान से मारने के लिए खड़े थे। ड्रैगन फ्लाइंग स्नेक को समझाने आया होता है कि युंजी का पीछा छोड़ दे और ये क्या खाना खाना लगा के रखा हुआ है, और ज्यादा स्वाद स्वाद मत कर, तू देवता है, तेरे को खाने की क्या जरूरत। फ्लाइंग स्नेक अगर तेरा हो गया है तो निकल, मेरे को सोना है। इतने में ड्रैगन को पता चलता है कि हेवन में कोई एंटर हुआ है। फ्लाइंग स्नेक समझ जाता है और वो ड्रैगन को बांधकर उसका मोमेंटम ले जाता है। बड़ी चालाकी से जीफेंग को पकड़ने का एक्ट करता है और अपने साथ लेके जाने लगता है, बट इतने में एक सैनिक बोलता है आपको तो किंग ने जेल में डाला था, आप यहाँ कैसे? बट स्नेक उससे निपट कर जीफेंग को हेवन में एंटर करवा देता है। इतने में ड्रैगन आ जाता है और स्नेक बेलिंग की लोकेशन बताकर ड्रैगन को रोकने का काम करने लगता है। जीफेंग बेलिंग को समझाने गया होता है, बट बेलिंग उसकी कोई बात नहीं सुनता और मंत्रों का एक सर्कल बनता है और वो जीफेंग को जान से मारने लगता है। उसकी बॉडी से कुछ निकलता है, वो सर्कल को तोड़ देता है और वो मरने से बच जाता है। बेलिंग को जीफेंग की आइडेंटिटी पर शक होता है और वो उसको चेक करता है। यहाँ पर स्टोरी में एक और ट्विस्ट आता है। कसम से बता रही हूँ, जब से स्टोरी खत्म होने पे आई है ना, इतने ट्विस्ट आ रहे हैं कि गाना गाने का मन कर रहा है। नी ट्विस्ट। <laughs> हमें पता लगता है कि जी फेंग जेड एम्परर का बेटा है। युंजी को बचाने के लिए वो अपनी दस हजार साल की अमरता का त्याग कर कर पृथ्वी लोक पे जाना चाहता है। जेड एम्परर ने अपने बेटे के एफर्ट्स को देखकर युंजी को दस जन्म लेने का चांस दिया था। ओ एम जी, बेलिंग तो बहुत इवल निकला। सिर्फ जी फेंग है जिसने अपनी सारी शक्तियों का त्याग कर दिया, लाइक रिडेम्प्ट कर दिया, लाइक परफेक्ट नेम है love and redemption. को तो अपनी आइडेंटिटी याद आ जाती है बट उसकी आइडेंटिटी जानकर बेलिंग शॉक हो जाता है। एक और बात पता चलती है कि जेड एम्परर ने राक्षसों की प्रिंसेस से शादी करी थी जिससे जीफेंग उत्पन्न हुआ था। Then जीफेंग बेलिंग को कन्फ्रंट करता है कि उसने स्टार मोशा के साथ अच्छा नहीं किया। बेलिंग कुछ सुनने को तैयार हो तब ना अपने ओपिनियन के अकॉर्डिंग उसने तो ठीक करा। यहाँ तो कसम से मेरा बेलिंग को बोलने का मन करके कि बेटा पिटोगे तुम। तूने स्टार मोशा का विश्वास तोड़ा झूठ बोलकर, ऊपर से तूने उसका दिल भी चेंज कर दिया, ऊपर से तूने उसकी अपीयरेंस चेंज कर दी, उसकी मेमोरीज इरेज कर दी, लाइक हद है। उसको स्टार मोशा से मिलने के लिए बोलता है ताकि तुम अपने गिले शिकवे क्लियर कर लो कि अपनी पर्सनल नफरत के चक्कर में तीनों लोगों को बर्बाद करने के लिए काय को तो ले एंड बेलिंग मोशा से मिलने के लिए एग्री करता है। Then सीफेंग लिंगलोंग लिटिल सिक्स रोयू एंड उन्हें सारा मोशा का मैटर बताता है और बोलता है माउंटेन कुलुन में जेड एम्परर से हेल्प लेने जाओ और वुजीक्यू को अपने साथ लेके जाना। फिर जीफेंग को बेलिंग पर यकीन नहीं होता कि वो मोशा से ठीक बिहेव करेगा कि नहीं। तो जेड एम्परर की हेल्प चाहता था ताकि कोई पंगा क्रिएट ना हो और तीनों लोग शांति में रहे। एंड वो मोशा को बताता है कि बेलिंग मिलने के लिए मान गया है, बट शर्त ये है कि तू हेवन में किसी को हार्म नहीं करेगा। एंड मोशा हैरान, साला बेलिंग मिलने के लिए मान गया। स्टूपिड मंकी देवदास के गेटअप में फॉक्स की कब्र के सामने बैठा होता है। बाकी सभी उसको अपने साथ शामिल करने आए होते हैं बट वूजी क्यों मना करता है। बोलता है अगर तूने हमारी हेल्प नहीं करी तो तीनों लोग नष्ट हो जाएंगे और उसके साथ पर्पल फॉक्स की ग्रेव भी नष्ट हो जाएगी। उस बात का स्टूपिड मंकी पर इफेक्ट पड़ता है बट वो स्टिल चुप रहता है। स्टार मुशा जीफेंग पर सवार होकर बेलिंग से मिलने हेवन की ओर चल पड़ता है। स्टूपिड मंकी उनके साथ आ जाता है जेड एम्परर का माउंटेन ढूंढने के लिए एंड रोयू भी वहां पे आ जाता है क्योंकि उसने सिल्वर स्नेक से प्रॉमिस करा था कि वो जीफेंग की रक्षा करेगा। सभी तो रोयू पे भड़के होते हैं बट लिटिल सिक्स उसको अपने साथ आने की परमिशन दे देता है। जेड एम्परर के पहाड़ तक पहुंचने के लिए उनके सामने एक नदी आती है। वो इंसान पार नहीं कर सकते क्योंकि अगर इंसान ऐसा करने की कोशिश करेगा तो वो जल जाएगा। उस पानी में पत्ता भी नहीं तैर सकता, सिर्फ रोज गोल्ड बर्ड का पंख तैर सकता है। एंड स्टूपिड मंकी लियो के पीछे पड़ जाता है। आई मीन ये सीन थोड़ा काइंड ऑफ फनी है बट रोयू बोलता है कि मैं अपने पंखों से बोट बना दूंगा और क्रॉस करने लगते हैं। कहानी इतनी स्मूथ कहाँ चलेगी, इतने में वहां के सिक्योरिटी गार्ड की एंट्री हो जाती है और वो उन पर अटैक करवा देता है। लुई को तो वो गार्ड दादू एक बबल में ट्रैप कर देता है बट स्टूपिड मंकी उस गार्ड दादू को हरा देता है। स्टूपिड मंकी और रोयू को पिंक स्मोक से इल्यूजन क्रिएट होता है। लाइक स्टूपिड मंकी को फोक्स दिखने लग जाती है और रोयू को सिल्वर स्नेक और उसकी सिस्टर दिखने लग जाती है। लिंगलोंग उस आंटी को पकड़ लेती है जिसने इल्यूजन क्रिएट करा होता है और उसको उसका जादू खत्म करने को बोलती है। देन दोनों होश में आते हैं। स्टूपिड मंकी उस रिवर के दसों रक्षकों को हरा देता है। अरे सिंपल वर्ड्स में समझाती हूँ, अगर हमें भगवान के पास जाने का रास्ता पता हो और हम वहां से जाएं तो वहां तो गार्ड खड़े होंगे ना हमें रोकने के लिए, वही सीन हो रहा है यहाँ पे। हाँ पर वो अलग बात है कि मरने के बाद सभी जाएंगे। फिर क्रॉस करने के बाद उन्हें एक पहाड़ी चढ़नी पड़ती है जहाँ पर वो अपना मैजिक यूज नहीं कर सकते। रोयू पहाड़ी से गिरने लग जाता है बट लिटिल सिक्स उसे बचा लेता है और रोयू बाद में पूछता भी है कि तूने मेरे को क्यों बचाया। लिटिल सिक्स तेरे को माफ मुफ कुछ नहीं कर रहा है बट जो जीफेंग और युंजी की हेल्प कर रहा है इसलिए। देन वहाँ नौ सिरों वाला शेर आता है और पूछता है तुम हो कौन और यहाँ पे क्या कर रहे हो। बट स्टूपिड मंकी भी फुल प्लानिंग के साथ आया था, वो उसको खाना और वाइन देता है। खाना और वाइन पीने के बाद लाइन को रियलाइज होता है कि अब मेरे को भी इनके लिए कुछ करना पड़ेगा, बट वो सो जाता है। एक छोटा हेड जगह होता है जिसको वाइन बहुत कम पीने को मिली होती है और वो छोटे से सिर से बात करते हैं, उसको वाइन देते हैं और उसको चने के झाड़ पे चढ़ा देते हैं। उन्हें जेड एम्परर के माउंटेन का गेट खोल के बता देता है जिसकी की उसकी पूंछ थी। जो दरवाजा उस माउंटेन पे खुलेगा उस दरवाजे की की उस शेर की पूंछ थी।
एंड गेट ओपन करने के बाद वो छोटा हेड भी सो जाता है। एक्चुअली वूजी क्यू ने बहुत स्ट्रॉन्ग वाइन पिलाई थी। दोनों हेवन की ओर जा रहे होते हैं बट इतने में उन पर तीरों की बौछार हो जाती है। एज यूजुअल जीफेंग मोशा को बचाने के लिए उसको कवर करता है और दोनों पानी में गिर जाते हैं। पानी में गिरकर मोशा को याद आता है गॉड ऑफ वार बनकर उसने अपने क्लैन के बंदों को मारा और बाकी असुरों ने सरेंडर कर दिया था और जेड एम्परर ने भी उन्हें वापस जाने के लिए बोल दिया था। बट पेलेंग को असुरों पर यकीन नहीं था और उसने गॉड ऑफ वार के दिल में भी जहर भरकर असुरों को मारने के लिए भेज दिया। गॉड ऑफ वार ने भी ज्यादा नहीं सोचा और एक ही बार में सारे असुरों को जान से मार दिया। फार को थोड़ा बुरा लगा क्योंकि उसको असुरों के साथ एक कनेक्शन फील हुआ और उसको अपनी आइडेंटिटी पे भी शक हुआ कि वो टिंगनू से बोल रही थी कि मेरा रियल नेम क्या है कि सभी गॉड ऑफ वार बोलते हैं मेरे को। इतने में उसकी लड़ाई वूजी क्यू से होती है। वो उसे दानवगढ़ भेज देता है और वहाँ और दानवों की आत्माओं से वो पिक्चर दिखाती है। देन वो हेवन की लाइब्रेरी में एक बुक सी देखती है जिसमें साफ लिखा होता है कि किंग बेलिंग ने स्टार मोशा को गॉड ऑफ वार में कन्वर्ट करा। कुछ याद आ जाता है और वो गुस्से से हेवन पे अटैक करती है और किंग बेलिंग को बाहर आने के लिए बोलती है। अगर आपने पिछली एक्सप्लेनेशन सुनी है तो आपको ये सीन पता होगा। बेलिंग बाहर आते हैं और यहीं पर बैंग। कल अगर फाइनल एपिसोड चाहिए 350 लाइक तो बनती है। देखो ये तो आपको भी पता है लाइक्स के लिए मैं कभी नहीं बोलती, बट फाइनल एपिसोड है इतना तो बनता है। Bye bye.